Hello and welcome. Google Classroom, Google Meet तो हम यूज़ कर रहे हैं, पर क्या हम GOOGLE DOCS और गूगल शीट्स यूज़ कर रहे हैं? तो आइए देखते हैं आज GOOGLE DOCS का यूज़। तो बेसिकली ये डॉक्यूमेंट की तरह है, जैसे एम एस वर्ड होता है, और इसको हम इजीली यूज़ करके शेयर कर सकते हैं। तो आइए इसका यूज़ देखते हैं। तो GOOGLE DOCS यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना पड़ेगा GOOGLE DOCS APP. Installation के बाद आप जब इसको ओपन करेंगे तो आपको डिफरेंट GOOGLE DOCS के फॉर्मेट्स दिखेंगे। तो सबसे पहले आप ये चेक कर लीजिए कि आप किस अकाउंट में लॉग्ड इन हैं, ठीक है, ये चेक कर लेना बहुत इम्पोर्टेंट है, और नहीं तो आप इस पर्टिकुलर एरिया से अपना अकाउंट चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ से आप अपना अकाउंट चेंज कर सकते हैं, आप जिस पर्टिकुलर अकाउंट के थ्रू अपना डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं। ओके, अब डॉक्यूमेंट बनाने के लिए सबसे पहले हमें जाना है इस पर्टिकुलर प्लस साइन पे। तो हम गए प्लस साइन पे और देखिए यहाँ दो ऑप्शंस हमें मिल रहे हैं, choose template and new document. तो चूज़ टेम्पलेट अगर हम करते हैं तो आपको डिफरेंट टेम्पलेट्स मिलेंगे, इनबिल्ट टेम्पलेट्स। आप इनको यूज़ करके अपना डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। मानिए कि सपोज़ ये एक टेम्पलेट है जैसे लेसन प्लान का, देखिए, या क्लास नोट्स का। तो सपोज़ मैं class notes I am choosing, तो क्लास नोट्स चूज़ होने के बाद ये ऑटोमेटिक टेम्पलेट खुल जाएगा। तो यहाँ पे क्लास नोट्स हम लिख सकते हैं। ओके, इसको एडिट करके हम यहाँ पे अपने हिसाब से कुछ लिख सकते हैं। ये देखिए क्लास नोट्स है, ये एडिटेबल है, तो आप डेट में डेट चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ पे ये जो लिखा हुआ है इसको हटा के आप अपना डेटा यहाँ पे डाल सकते हैं। तो ये है इनबिल्ट जो आपका टेम्पलेट है, ये इसके लिए काम में आता है। ओके, और अगर आप चाहते हैं कि अपना नया खुद कुछ बनाएं, टेम्पलेट्स ना यूज़ करके, तो आप न्यू डॉक्यूमेंट पे क्लिक कीजिए एंड आपका एक अनटाइटल्ड डॉक्यूमेंट खुलेगा और एक स्पेस मिलेगा जहां आप अपने हिसाब से एडिटिंग कर सकते हैं। तो मानिए आपको इंस्टेंटली एक क्वेश्चन पेपर शेयर करना है, बना के बच्चों को वो क्वेश्चन पेपर देना है, तो आप बेसिकली क्या करेंगे, आप यहाँ पे ये सारे जो ऑप्शंस हैं, ये सारे ऑप्शंस आप चूज़ करके अपना पेपर बना सकते हैं। तो पहले हम एक सिंपल सा देखते हैं, एक सिंपल सा हम वर्ड लिखते हैं एंड पहले उसकी एडिटिंग हम देख लेते हैं। सपोज़ welcome मैंने लिखा एंड यहाँ आपको दिख रहा होगा ये तीन ऑप्शंस, बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन के, जो नॉर्मल वर्ड में होता है। तो हम इसको कैसे अप्लाई करेंगे, पहले ये सिलेक्ट किया, सिलेक्ट जैसे ही किया तो यूजुअली आप देखिए cut, copy, paste and select all के ऑप्शंस भी आ गए। तो सिलेक्शन के साथ आपको ये ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। ओके, एंड uh, इसके बाद हम इन इसको बोल्ड करना चाहें तो बी, इटैलिक्स, अंडरलाइन, तो ये तीनों आपके अप्लाई हो गए। ओके, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन तीनों आपके welcome पे अप्लाई हो गए हैं। ओके, देखिए अब नेक्स्ट लाइन मैं कुछ और लिखना चाहूँगी तो मैं ये हटा देती हूँ। I don't want bold, italic, underline. अब सपोज़ आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो मैं लिखती हूँ welcome and इसको आप सिलेक्ट फिर से कर सकते हैं एंड आप आएंगे कहाँ पे, ए पे, ए, और इसका कलर आप चेंज कर दीजिए तो ये कलर टेक्स्ट का चेंज हो जाएगा। ओके, तो ये टेक्स्ट का आपका कलर चेंज हो गया। तो ए से हमारा कलर चेंज होता है। अब अगर आप चाहें कि कलर भी चेंज हो तो मैं कुछ लिखती हूँ यहाँ पे एंड इसका बैक, इसके बैकग्राउंड में भी you should get a highlighted colour. तो इसको फिर से आप सिलेक्ट कर सकते हैं इस तरह से, या पहले भी आप कलर को चेंज करके रख सकते हैं। रेड मैंने किया एंड ये आपको पेन का साइन दिख रहा है, this is the sign of a pen. ये तो बेसिकली ये हाईलाइट के लिए है, तो इसको सिलेक्ट कीजिए। ओके, पहले मैं इसको एक बार फिर से सिलेक्ट कर लूँ। पेन को सिलेक्ट किया एंड ये आपका पर्टिकुलर वर्ड हाईलाइट हो गया। तो ये रहा bold, italic, underline, text colour, highlight colour. अब, अब लेफ्ट, सेंटर, राइट, तो हम इस पर क्लिक करेंगे एंड ये हो गया आपका सेंटर, ये हो गया आपका राइट, ये हो गया आपका left and this is for paragraph. तो ये लेफ्ट में ही रहेगा। ओके, तो लेफ्ट राइट सेंटर हो गया, इसको सेंटर में कर देते हैं। नेक्स्ट लाइन पे आते हैं। आने के बाद आपको वापस लेफ्ट में कुछ रखना है तो आप वो फिर से उसका इंडेंटेशन चेंज कर सकते हैं। अब मानिए आपको नंबरिंग करना है एंड बुलेट्स, तो वो भी है, तो वो नेक्स्ट ऑप्शन है आपका। तो वो नेक्स्ट ऑप्शन है नंबरिंग एंड बुलेट्स का, ये वाला। तो इस पे हमने क्लिक किया एंड हम इस पे भी क्लिक करते हैं। बुलेट्स आपका आ गया, फर्स्ट बुलेट, तो ये तो राइटिंग सजेशन आ रहा है, ठीक है। If I don't want this, आप आइए फिर से C S. Okay, next again bullet I P. Okay, so different subjects. मैं नेक्स्ट पे आती हूँ। अब मैं नंबरिंग देती हूँ, तो ये आपका नंबरिंग में चेंज हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप बुलेट्स एंड नंबरिंग का यूज़ कर सकते हैं। ओके, अब नेक्स्ट हम देखते हैं ये पर्टिकुलर ए क्या है। ओके, ये पर्टिकुलर ए, उसके पहले तो आपको ये दो बटन्स तो समझ में आई है गए होंगे। ये है अंडू एंड रीडू, ठीक है, अंडू एंड रीडू हो गया, अंडू हो गया, रीडू। तो ए पे आते हैं तो देखिए यहाँ वापस से आपको क्या-क्या मिल रहा है। वो तो शॉर्टकट्स दिख रहे थे आपको, bold, italic, underline, colour change. तो यहाँ पे आपको फॉन्ट भी दिख रहा है, फॉन्ट भी आप चेंज कर सकते हैं। कितने सारे फॉन्ट है देखिए, तो यहाँ से आप फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं। ओके, फॉन्ट मैंने चेंज कर दिया। आप साइज़ चेंज कर सकते हैं, whatever you want to write. तो ये आपका साइज़ चेंज हो गया है फॉन्ट का। तो इस तरह से आप सारा फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं। अब नेक्स्ट हम आते हैं प्लस पे। प्लस, तो देखिए प्लस क्या है बेसिकली, हम जैसे ही प्लस पे क्लिक करें देखिए कितना अच्छा है, आप ऑटोमेटिक यहाँ पे लिंक डाल सकते हैं। तो सपोज़ मुझे लिंक डालना है C B S C, suppose sample papers, okay, and यहाँ पे तो ये तो एक सजेशन आ रहा है सी बी एस सी, तो देखिए ऑटोमेटिक लिंक आ गया, ठीक है। तो आप ये टिक कर दीजिए, तो ये एक लिंक बन चुका है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका सी बी एस ई का साइट खुल जाएगा। नेक्स्ट आते हैं हम प्लस पे और हम ऐड करते हैं एक इमेज। अब इमेज आपको कहाँ से ऐड करना है, कैमरा से, वेब से कि फ़ोटो से? मुझे फ़ोटो से ऐड करना है, तो मैं क्विकली एक इमेज ऐड कर लेती हूँ। तो मैंने उस फ़ोटो पे क्लिक किया एंड वो इमेज मैंने ऐड कर लिया, ठीक है। तो this is आपका इमेज ऐड हो गया है। अच्छा, तो अब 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 हम चलते हैं लेफ़्ट इंडेंटेशन पे एंड uh, अभी मुझे क्या ऐड करना है, मुझे ऐड करना है एक टेबल। तो टेबल भी you can add, ये रहा टेबल। तो सपोज़ मैं उसका कर देती हूँ two columns and two rows और इंसर्ट टेबल। तो इस तरह से आपका टेबल इंसर्ट हो गया। तो ये जो पर्टिकुलर आपको दिख रहे हैं तीन लाइंस दिख रहे हैं। अगर आप इस पर क्लिक करें तो आपका टेबल का जो कॉलम है वो छोटा दिखेगा। ये रहा टेबल आपका इस पर्टिकुलर फ्रेम में देखिए फिट हो गया। इसके अंदर कुछ लिखना चाहे तो उसको सिलेक्ट कीजिए उस सेल को एंड वन आप लिख सकते हैं। ये सारे सेटिंग्स चोज़न है, फॉन्ट, अंडरलाइन, अंडरलाइन नहीं, आपका हाईलाइट कलर, टेक्स्ट कलर, इसलिए ऐसा आ रहा है। तो इस तरह से आप टेबल बना सकते हैं। प्लस पे जाइए और एक बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए पेज नंबर। अगर मल्टीपल पेजेस हैं तो आप पेज नंबर दे सकते हैं। ओके, तो ये आपका पेज नंबर आ गया। ठीक है, ये आपका पेज नंबर आ गया। तो इस तरह से आप इंस्टेंट कुछ डॉक्यूमेंट्स बना सकते हैं या क्लास नोट्स आप इस तरह से बना के बच्चों को दे सकते हैं, इमीडिएटली इसको शेयर कर सकते हैं। आते हैं अब शेयरिंग पे, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो ये तीन डॉट पे आप क्लिक कीजिए एंड आपको दिख रहा है share and export, share and export. तो पहले हम इस शेयर एंड एक्सपोर्ट को देख लेते हैं। क्लिक कीजिए, लिंक शेयरिंग आप ऑन रखिए, ठीक है, लिंक शेयरिंग हमेशा ऑन रखिए, मैंने ऑफ कर दिया तो लिंक शेयरिंग आप ऑन रखिए एंड आप कीजिए कॉपी लिंक। कॉपी लिंक भी आप कर सकते हैं, करके आप लिंक को कॉपी कर सकते हैं शेयर एंड एक्सपोर्ट में जाके। ओके, शेयर एंड एक्सपोर्ट में मैं बार बार शेयर एंड एक्सपोर्ट दिखा रही हूँ। आप इसको सेंड अ कॉपी भी कर सकते हैं। देखिए सेंड अ कॉपी में क्या आ रहा है, डिफरेंट वेज ऑफ शेयरिंग। आप इसको पीडीएफ फॉर्मेट में शेयर कर सकते हैं। ओके क्लिक किया तो ये थोड़ा सा समय लेगा आपके डॉक को पीडीएफ में कंप्लीट करने के लिए। एंड अब आप इसको शेयर कर सकते हैं कहीं भी, व्हाट्सएप में, क्लासरूम में, सेव टू ड्राइव आप मेल में। तो आप डायरेक्टली बना के इंस्टेंट डॉक्यूमेंट्स आप अपने क्लासरूम में भी उसको शेयर कर सकते हैं। ठीक है, अब इस तरह से आप शेयर कीजिए। और यहाँ पे और दो ऑप्शंस हमें जो दिख रहे हैं, दो तीन ऑप्शंस दिख रहे हैं। आ, ओके, वो एक बार मैं देख लेती हूँ। तो दो तीन ऑप्शंस जिनके बारे में बात हो रही थी वो है स्पेल चेक का ऑप्शन, स्पेल चेक ऑप्शन और find and replace word count. ये आपको नॉर्मल वर्ड में भी आ, मिल जाएगा। ओके, तो ये ऑप्शंस भी आप गूगल डॉक में यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप गूगल डॉक्स का भी यूज़ कीजिए और अपने डॉक्यूमेंट्स गूगल क्लासरूम में शेयर कीजिए। Thank you.